Supreme Court के जजमेंट के बावजूद भी क्यों नहीं दे रही सरकार रिवाइज OROP pension टेबल? क्या होगा एरियर का? दोस्तों नमस्कार, आपका एक बार फिर से स्वागत करते हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज का ये वीडियो हमारा डिफेंस पेंशनर्स के बारे में है। दोस्तों पेंशनर्स काफ़ी लंबे टाइम से रिवाइज OROP pension टेबल का इंतजार कर रहे हैं। पहले उन्हें तारीख पे तारीख मिलती रही कोर्ट से, फाइनल सुनवाई नहीं हुई, लेकिन जब फाइनल सुनवाई हुई तो कोर्ट की तरफ से जजमेंट आया, तब पेंशनर्स को लगा कि हमें सही टाइम पे रिवाइज OROP pension टेबल मिल जाएगी, लेकिन दोस्तों सरकार ने वो भी डिक्लाइन कर दी। कोर्ट की तरफ से उन्हें तीन महीने का टाइम मिला था कि तीन महीने के अंदर अंदर रिवाइज OROP pension टेबल देनी है और एरियर भी देना है। तो दोस्तों जो वो टाइम था वो टाइम लिमिट भी 16 जून तक की ही थी और वो टाइम लिमिट भी ख़त्म हो चुकी है और आज है 18 जून और आज की डेट तक भी OROP revise pension table को जारी नहीं किया गया है और एरियर का भी कुछ अता पता नहीं है। तो दोस्तों पेंशनर्स इस बात पे भटके हुए हैं कि कोर्ट के आदेश के बावजूद भी सरकार क्यों नहीं दे रही रिवाइज पेंशन टेबल और एरियर। इसके चलते बहुत से क्वेश्चंस पूछे गए पेंशनर्स के द्वारा सरकार से और उसके साथ साथ मेजर जनरल सतबीर सिंह जी से भी। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के माध्यम से हम उन्हीं के बारे में चर्चा करेंगे। पूरी जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, वीडियो साथी दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करें ताकि वो भी इसके बारे में जान सकें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस करें ताकि ताज़ा अपडेट हम आपके सामने जल्द से जल्द लेके आ सकें। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय न गंवाते हुए बढ़ते हैं आज की हमारी वीडियो की तरफ। तो दोस्तों पेंशनर्स के द्वारा मेजर जनरल सतबीर सिंह जी से कुछ क्वेश्चन ट्वीट करके पूछे गए, उनको जान लेते हैं। त्रिनाथ त्रिपाठी जी कहते हैं then what to do sir, you may withdraw RP. यानी कि जो मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने जो रिव्यू पिटीशन डाली थी क्या वो इसको विड्रा कर सकते हैं? तो मेजर जनरल सतबीर सिंह जी उनके जवाब में कहते हैं two are different, withdraw of RP means we will not get actual OROP. यानी कि उनका कहना है कि अगर हम रिव्यू पिटीशन को वापस ले लेते हैं तो हम एक्चुअल OROP यानी कि जो असली हमारी OROP है उसको नहीं ले पाएंगे। Friends have patience, we will get the arrears and will get will also get actual OROP. वो पेंशनर्स को कहते हैं कि दोस्तों आप धैर्य बनाए रखें, हमें एरियर भी मिलेगा और एक्चुअल OROP भी हमें मिलेगी, जो असली OROP है वो भी हमें मिलेगी। Unmight for justice to soldiers, एक ना एक दिन सोल्जर्स को न्याय जरूर मिलेगा, मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने ऐसा ट्वीट के जवाब में कहा। आगे दीपक चौबे जी कहते हैं ट्वीट करके मेजर जनरल सतबीर सिंह जी से, इनका कौन जिम्मेदार है, कितने तो इस दुनिया में नहीं रहे, OROP 2 क्या है, खुलकर सभी से भीख मांग लो, हम लोग दे देंगे, शर्म आनी चाहिए। ऐसा दीपक चौबे जी ने ट्वीट करके कहा। उनके जवाब में सतबीर सिंह जी कहते हैं, ESM are asking for justice, OROP is our right, not भीख, प्लीज don't. तो सतबीर सिंह जी उनके जवाब में कहते हैं कि ईएसएम है वो न्याय की मांग कर रहे हैं, OROP जो है वो एक अधिकार है पेंशनर्स का, कोई भीख नहीं है, जवानों का हक है OROP, उसको भीख ना कहें, सोल्जर्स का अनादर ना करें, एक सोल्जर्स का अनादर आप करने की कोशिश बिल्कुल भी ना करें। Disrespect soldiers, you seem to not even know what is soldiering. वो कहते हैं सतबीर सिंह जी कि सोल्जर्स का अनादर आप ना करें, एक सोल्जर्स की क्या परिभाषा है शायद आप नहीं जानते। तिरंगा, उन्होंने ये भी कहा, तिरंगा लहराया है तो फौजियों की सांसों से लहराता है। तो उन्होंने ऐसा ट्वीट के आंसर्स में कहा। तो दोस्तों, मेजर जनरल सतबीर सिंह ने बड़ी अच्छी बात लिखी है, लेकिन इसका रिजल्ट क्या आता है वो एक देखने वाली बात होगी। पेंशनर्स का गुस्सा जायज़ है क्योंकि सरकार ने सही टाइम पर कुछ भी नहीं दिया है, इसलिए उनका गुस्सा होना भी लाजमी है। आगे सेवक जी ट्वीट करके कहते हैं, कुछ नहीं देना सर, इन्होंने तीन मंथ में पे करना था पर इन्होंने कोई ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं की, किसी पर भी विश्वास नहीं रह गया, ना गवर्नमेंट ना Supreme Court, जो अपने ही स्टेटमेंट पर पूरा नहीं उतर पाते। यानी कि जो कोर्ट ने जजमेंट दिया था उसको भी डिक्लाइन कर दिया सरकार ने। तो सेवक जी के ट्वीट के जवाब में मेजर जनरल सतबीर जी सिंह जी कहते हैं, ह्यूमिलिटी कर इंसाफ के लिए आवाज़ उठाते रहेंगे और जीतेंगे भी। सतबीर सिंह जी कहते हैं कि हम एक अच्छे आदर के साथ शांत रहकर न्याय के लिए लड़ेंगे जवानों के, शांत रहकर हम इंसाफ दिलाएंगे जवानों को, हमें कोई शोर शराबा नहीं करना चाहिए, हम शांत रहकर आदर के साथ जवानों के हक के लिए कार्य करते रहेंगे। आगे दीपक कुमार चौधरी जी कहते हैं कि दीपक कुमार चौधरी जी ने ट्वीट कहा और कहा, to file a contempt of court at the earliest in July is the only positive action, justice surely denied by the government of India. जल्द से जल्द Contempt of Court का फैसला करना चाहिए कोर्ट की तरफ से, क्योंकि कोर्ट ने जो जजमेंट दिया था उसको सरकार ने डिनाई कर दिया है, स्वीकारा नहीं है। सरकार पर Contempt of Court जल्दी से जल्दी लगाना चाहिए। Major general Satbir Singh ji tweet के आंसर्स के में लिखते हैं, यस प्लीज। आगे पुष्पराज सिंह जी ट्वीट करके कहते हैं, आप क्या कर रहे हो, देश में बहुत गुस्सा है OROP के केस में सर जी, जल्द कोई फैसला करो, नहीं हालत खराब होंगे सर जी। पुष्पराज सिंह जी ने ट्वीट करके कहा। उनके जवाब में मेजर जनरल सतबीर सिंह जी लिखते हैं, government is to give justice to soldiers.
गवर्नमेंट को न्याय देना ही होगा जवानों के हक में। They have not even honoured HSC judgment. लेकिन सरकार ने ऑनरेबल Supreme Court का फैसला भी नहीं माना है। मेजर जनरल सतबीर सिंह जी ने उनके ट्वीट के आंसर्स के बारे में कहा। आगे नरसिम्हा जी कहते हैं अपने ट्वीट के अंदर, उन्होंने ट्वीट किया और मेजर जनरल सतबीर सिंह जी से पूछा, but the question is why the Supreme Court is not proceeding against executive with contempt court any quid pro quo. उन्होंने कहा कि Supreme Court कोई एक्शन क्यों नहीं ले रहा है सरकार के खिलाफ, Contempt of Court क्यों नहीं लगाया जा रहा है सरकार के ऊपर। तो मेजर जनरल सतबीर सिंह जी कहते हैं, we will have to file for the same, we will do so when SC opens after holiday in July. तो मेजर जनरल सतबीर सिंह जी कहते हैं कि छुट्टी खत्म हो, जैसे ही Supreme Court की छुट्टियां खत्म होती हैं हम इस पर काम करेंगे। जैसे Supreme Court अपनी छुट्टियां मना के आ जाता है हम इसके ऊपर काम करेंगे, एक्शन लेंगे। तो दोस्तों ये मेजर जनरल सतबीर सिंह ने कुछ बातें बताई पेंशनर्स ने जो ट्वीट किए थे उनके आंसर्स में, उन्होंने जो भी सतबीर सिंह जी से क्वेश्चंस पूछे थे उनके आंसर्स में उन्होंने कुछ बातें बताई हैं। तो दोस्तों अब हम Supreme Court की छुट्टियां खत्म होने तक का वेट कर रहे हैं। पेंशनर्स क्वेश्चन पे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। ये बहुत सारे क्वेश्चंस हैं जो पेंशनर्स ने मेजर जनरल सतबीर सिंह जी से पूछे हैं। तो अब जैसे ही Supreme Court की छुट्टियां खत्म होगी हम उसी का वेट कर रहे हैं। तब तक यहाँ पर मेजर जनरल सतबीर सिंह जी एक एक्शन लेंगे। उन्होंने कहा कि जो भी वो एक्शन लेंगे वो एक लीगल प्रोसीजर फॉलो ही करेंगे। जो भी एक्शन लिया जाएगा उसमें लीगल प्रोसीजर को फॉलो किया जाएगा। जो भी एडवाइज़र होगा उनकी सलाह लेंगे, फिर इस पर वो काम करेंगे। तो दोस्तों इंतज़ार है कि जल्द से जल्द Supreme Court अपनी छुट्टियां मना के आएँ और सतबीर सिंह जी कोई एक्शन लें ताकि रिवाइज OROP pension table जारी हो और पेंशनर्स को राहत मिले। तो दोस्तों आपकी क्या राय है इस वीडियो के बारे में, हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा समर्थन दें ताकि पेंशनर्स को जल्द से जल्द राहत मिल सके। जल्द ही हाजिर होंगे एक वीडियो के नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।